हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रजनी और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
तो आज हम बना रहे हैं कढ़ी पकौड़े। तो काफ़ी लोगों को इसमें शिकायत होती है कि कढ़ी अच्छे से बनी नहीं है। तो कढ़ी कभी फट जाती है और पकौड़े सॉफ्ट नहीं बनते हैं। तो चलिए इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार करते हैं और टेस्ट में ये बहुत ही लाजवाब होगा। तो यहाँ पे मैंने एक भगोना ले लिया है और भगोने में मैंने ले लिया है एक कप दही। तो ये ढाई सौ ग्राम दही है वेट में। तो इसे हम ब्लेंडर से अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सर जार में भी डाल के फेंट सकते हैं या फिर आप इसे ईज़िली हाथों से भी विस्कर से ये हो जाता है। तो आपको जैसे अच्छा लगे आप उसे फेंट लें अच्छे से, लम्स नहीं रहना चाहिए दही में। कढ़ी के लिए हमें दही थोड़ी खट्टी चाहिए होती है तो इसे आप फ्रिज से निकाल के चार से पाँच घंटे के लिए आप बाहर रख दें तो थोड़ी दही खट्टी हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप यहाँ पे मैंने बेसन ले लिया है और मैं इसे चम्मच से नाप के दिखा रही हूँ आपको। तो ये मीडियम साइज़ का चम्मच था तो इससे ढाई चम्मच हुआ है ये बेसन। बेसन पकने के बाद बहुत ही ज़्यादा थिक हो जाता है तो बेसन यहाँ पे कमी क्वांटिटी में लेना है और इसे हमें अच्छे से फेंट लेना है दही के साथ ताकि बेसन के बिल्कुल इसमें गुठलियाँ ना रहें। तो बेसन को मैंने अच्छे से मिला लिया है इसमें और इसी स्टेज पे इसमें हम पानी मिला देंगे। तो पानी हमें अच्छी खासी क्वांटिटी में डालना है। तो यहाँ पे आप दो से ढाई गिलास तक आप इतना पानी डाल दें और फिर अगर पकाते वक्त आपको गाढ़ा लगेगा तो आप गर्म पानी वहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो गिलास करीब पानी डाल दिया है और अच्छे से मिला लिया है मैंने फिर से। तो यहाँ पे एक गिलास पानी मैं और डाल रही हूँ। पहले मैंने डेढ़ गिलास डाला था और फिर मैं एक गिलास और डाल दी हूँ। तो यहीं पे कुछ इसमें फ्लेवर ऐड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और यहीं पे हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच नमक लिया है। तो नमक मैंने डाल दिया है और यहीं पे साथ के साथ इसमें हम काली मिर्च का पाउडर है, इसे भी हम यहाँ पे डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर कढ़ी में बहुत ही अच्छा लगता है। तो सारे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे और यहीं पे हम क्या करेंगे कि इसे हम गैस पे चढ़ा लेंगे और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो अभी गैस मैंने बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रखा है, इसमें उबाल आ जाएगा। तो जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता है तब तक हमें इसे चलाते रहना है। तो अगर आप गैस पे चढ़ा के कढ़ी को छोड़ देते हैं तभी कढ़ी फट जाती है। तो इसे हमें छोड़ना बिल्कुल नहीं है। तो इसे हमें ऐसे चलाते रहना है कि जब तक इसमें अच्छा सा उबाल नहीं आ जाए। अभी आपको कलर में ये बिल्कुल लाइट से दिख रही है, पर देखिए जैसे जैसे ये पकते जा रहा है इसका कलर बिल्कुल येलो होते जा रहा है और ये थोड़ा थोड़ा थिक भी होने लगा है। तो अब आप देख सकते हैं कि इसमें उबाल आने लगा है। तो यहीं पे हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम लो पे कर देंगे। तो बिल्कुल हमें लो पे कर देना है यहाँ पे। और एक बार फिर से इसे हम चला लेंगे ताकि ये नीचे बैठ जाए। तो अब इसे हमें 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देना है। जितने अच्छे से पकेगा उतना स्वाद आएगा इस कढ़ी में। तो अब हम पकौड़े की तैयारी करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप बेसन और चौथाई चम्मच यहाँ पे हम हल्दी ऐड कर देंगे इसमें।
और चौथाई चम्मच से भी कम यहाँ पे मैंने नमक ले लिया है तो नमक भी इसमें डाल देंगे। और यहीं पे हरी मिर्च मैंने ली है बारीक कटी हुई, इसे भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के प्याज को स्लाइसेस में काट लिए हैं तो इसे भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। आप अगर प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी लेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा ये पकौड़े का मिक्स बिल्कुल तैयार है। बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है और बहुत ही ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। तो अब हम क्या करेंगे? तो मैंने यहाँ पे गैस पे कढ़ाई रख दी है और और मैंने इसमें तेल भी डाल दिया है। तो जितना हमें पकौड़े के लिए तेल चाहिए तो गर्म हो गया है तेल और इधर हमारी कढ़ी भी पक रही है लो फ्लेम पे। तो अब हम पकौड़े तल लेते हैं। तो आप बड़ा या छोटा अपने पसंद के अनुसार पकौड़े बना लें। तो तेल में जितने पकौड़े आएँगे उतने मैं इसमें डाल के तैयार कर लेती हूँ। तो जब ये एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएँगे तो इसे हमें दूसरी तरफ़ से भी पलट देना है। तो इसे थोड़ा सावधानी से ही करें क्योंकि तेल वगैरह ना पड़े। और इसे हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। बहुत ज़्यादा अगर आप डार्क कर देंगे तो ये पकौड़े हार्ड से हो जाएँगे। तो इसे हमें थोड़ा लाइट कलर का ही निकाल लेना है। जब भी कोई चीज़ हम ग्रेवी में डालते हैं, फ्राई की हुई चीज़ें तो उसे हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो हार्ड हो जाते हैं। तो देखिए अब हमारे पकौड़े तैयार हैं तो अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो अब हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने एक बड़ी इलायची, दालचीनी एक, दो लौंग, दो लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता और धनिया साबुत मैंने एक चम्मच ले लिया है। तो इन सारे मसाले को मैंने इसी तेल में डाल दिया है। तो जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल था, उसे मैंने निकाल लिया है और जो ये तेल पकौड़े के थे, उसी ही मैंने यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हींग ले लिया है तो हींग को भी इसमें डाल देंगे। तो सारे मसाले को हमें अच्छे से चटकने देना है और यहाँ पे मैंने ले लिया है एक इंच का टुकड़ा अदरक और दो हरी मिर्च लिया है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें भून लेना है। तो अदरक को मैंने ग्रेट करके डाला है, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो मसाले अब चटकने लगे हैं और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है इसमें। तो मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है और उसके बाद ही यहाँ पे मैं कसूरी मेथी एक चम्मच डाल रही हूँ। कसूरी मेथी बहुत ही जल्दी से सीख जाते हैं तो इसलिए मैंने गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। तो यहीं पे मैंने एक छोटी चम्मच भर के यहाँ पे मैंने कश्मीरी मिर्च डाल दी है और इसे भी मैंने अच्छे से मिला लिया है मसाले के साथ। तो अब ये हमारा बहुत ही बढ़िया सा तड़का तैयार है कढ़ी के लिए और कढ़ी भी हमारी पक के बिल्कुल तैयार है। पंद्रह से अठारह मिनट तक हो गए हैं कढ़ी को पकते हुए। तो तड़का बनाने में इतना आपको ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम जब हम बंद कर दें तभी हमें कसूरी मेथी और लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है।
तो अब आप देख सकते हैं कढ़ी में बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ गया है और गाढ़ी सी थोड़ी हो गई है कढ़ी। अगर आप इसे और गाढ़ा करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा देर और इसे तेज़ फ्लेम पे इसे आप पका सकते हैं। तो कढ़ी हमारी बिल्कुल तैयार है। तो यहीं पे हम इसमें जो पकौड़े हमने बना के रखे थे, पकौड़े को इसमें डाल देंगे और इसमें सिर्फ एक उबाल आने देंगे ताकि पकौड़े हमारे सॉफ्ट हो जाएं। तो अब आप देख सकते हैं कि कढ़ी में अच्छा सा उबाल आ गया है। तो यहीं पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो अब आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, कढ़ी बिल्कुल गाढ़ी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। तो ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए नॉर्मल कढ़ी की। तो अब हम इसमें जो तड़का हमने बनाया था, तड़का इसमें ऐड कर देंगे। तो लीजिए, बहुत ही बढ़िया सी हमारी ये कढ़ी बनके तैयार है और बहुत ही आसान तरीके से हमने इसे बनाया है। तो आप इसे घर में ज़रूर बनाएं और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे एंजॉय करें।